So hi guys, welcome to MSBTE solution. अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सो गाइज, बहुत सारे स्टूडेंट्स की एग्जाम अभी ख़त्म हो चुकी है, कई स्टूडेंट की एग्जाम है वो थर्ड अगस्त को ख़त्म हो जाएंगी। सो गाइज, बहुत सारे स्टूडेंट्स मेरे को पूछ रहे थे कि DirectSecondYearEngineering का जो एडमिशन प्रोसेस है वो किस टाइप से होगा, क्या क्या रहता है उसके अंदर एक्टिविटीज़, उसके अंदर के seat matrix, CAP round one का कट ऑफ, कैप राउंड टू का कट ऑफ और बहुत। तो गाइस जितने भी स्टूडेंट्स के है डाउट है वो आज क्लियर करूंगा मैं इस वीडियो के अंदर। सो गाइस और भी वीडियो में इस टाइप्स के लाने वाला हूँ। सो गाइस ये वीडियो लास्ट तक जरूर देखना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। So let's get started. So guys जो जितने भी जो इन्फॉर्मेशन है वो मैंने मेरे साइट के ऊपर अपलोड कर दिए हैं, तो आपको सिंपली गूगल पे जाके सर्च करना है MSBTE solution और मैंने डिस्क्रिप्शन के नीचे भी लिंक दे दी है, सो आप वहाँ से भी विजिट कर सकते हो। सो गाइज आपको सिर्फ गूगल पे जाके सर्च करना है MSBTE solution, वही फर्स्ट वेबसाइट आपको मिल जाएगी, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है और आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिख जाएगा। सो गाइज आपको लेफ्ट साइड के कॉर्नर के ऊपर क्लिक करना है और आपको फिर यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा, सेकंड लास्ट ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएगा diploma to direct second year engineering. So guys आपको ये ऑप्शन है वो सिलेक्ट करना है। ओपन करते हैं। सो, कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाता है। So diploma to direct second year engineering admission process, cut off list of CAP round one and CAP round two, seat matrix, activities and schedule. जितना भी जो लास्ट ईयर का जो प्रोसेस था वो सब कुछ प्रोसेस और किस टाइप से होने वाला है और जो लास्ट ईयर का कट ऑफ क्या था, ये सब कुछ है वो मैंने इस पर पोस्ट करके रख दिया है। सो गाइस जो एक्टिविटीज़ और शेड्यूल जो किस टाइप से होंगे वो मैं आपको बताऊंगा। ये जो एक्टिविटीज़ और शेड्यूल है वो लास्ट ईयर का है। So guys direct second year engineering का जो प्रोसेस है वो कुछ इस टाइप से रहता है कि आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है, आपके जो डॉक्यूमेंट्स है वो ऑनलाइन अपलोड करने पड़ते हैं।
तो गाइस
सेकंड पॉइंट है document verification and confirmation of application form for admission by online. So guys आपको जो डॉक्यूमेंट ऑनलाइन ही वेरीफाई हो जाएंगे।
ऑन
सो गाइज थर्ड पॉइंट है display of provisional merit. So guys provisional list के अंदर जिसको हाईएस्ट परसेंटेज है उसका नाम फर्स्ट आता है, जिसका लोवेस्ट परसेंटेज है उसका नाम नीचे आता है। सो गाइस परसेंटेज वाइज सभी स्टूडेंट्स के जो नेम है उसके अंदर प्रोविजनल लिस्ट के अंदर आ जाते हैं। उसके बाद में submission of grievance. So guys कुछ इस टाइप से रहता है, बाद में फिर से मेरिट लिस्ट हो जाती है। फिर जैसे कि सिक्स पॉइंट में मेंशन किया हुआ है कि display of provisional category wise seat matrix for CAP round one. So guys आप कैप का जब फॉर्म भरोगे तो उस टाइम पे आपको एक Seat Matrix की पीडीएफ है वो अपलोड हो जाएगी, तो उसके अंदर आपको समझ में आएगा कि किन कॉलेज को कितने कितने सीट्स है, कैटेगरीज वाइज, कास्ट वाइज कितने कितने सीट्स है जो अलोकेट किए हुए हैं। सो वो सब जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको Seat Matrix में मिल जाएगी।
सो, उसके बाद में कैप राउंड वन का फॉर्म आपको फिल करना है और उसके बाद में कैप राउंड टू का फॉर्म आपको फिल करने का है। तो ये तो सिर्फ थी एक्टिविटीज़ और शेड्यूल के बाद। सो गाइज अगर आपको seat matrix, cap round one, cap round two सब कुछ एक्सप्लेनेशन के साथ अगर चाहिए रहेगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। सो गाइज मैं आपके लिए Seat Matrix भी एक्सप्लेन कर दूंगा। सो गाइज मैं आपके लिए cap round one, cap round two का जो Cutoff List है वो भी आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। मीन्स आपको कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आएगा एडमिशन प्रोसेस के लिए। सो गाइज जल्द ही जो टॉप कॉलेजेस के जो लिस्ट है वो मैं आपको यहाँ पे अपलोड कर दूंगा। All college list of in Maharashtra, top college in Mumbai, top college in Pune. So guys आपको सिर्फ कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट करना है, आपको जो भी डाउट होगा वो सब कुछ क्लियर हो जाएगा। सो गाइज अगर आपको engineering admission process की कुछ भी अपडेट चाहिए रहेंगे व्हाट्सएप के ऊपर, सो आप इस नंबर पे मेरे को मैसेज कर सकते हो। सो गाइज नेक्स्ट वीडियो में आपको बता दूंगा कि Seat Matrix से रिलेटेड कि कौन से कॉलेज कितने सीट्स एलोकेट है, कितने कितने कॉलेज को सीट्स मिलते हैं, और उसके नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि कैप राउंड वन की कट ऑफ क्या रहती है और कट ऑफ टू क्या है, सब कुछ आपको डिटेल्स में बता दूंगा। सो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर करना मत भूलना। So thanks for watching.